नमस्कार। झारखंड NMMSS अर्थात राष्ट्रीय साधन सह मेधा छात्रवृत्ति 2022-23 की मेंटल एबिलिटी टेस्ट का पार्ट वन वीडियो प्रस्तुत कर रहा हूं। इस वीडियो में मैं प्रश्न संख्या एक से लेकर 16 तक के प्रश्नों को हल करने जा रहा हूं। तो आप ध्यान से देखेंगे। प्रश्न संख्या एक से लेकर दस में चार चार ऑप्शन दिए गए हैं। इनमें से तीन ऑप्शन किसी न किसी कारण से एक जैसे हैं और एक उन चारों में से कोई एक ऐसा है जो बेमेल है, यानी ऑड है। तो जो बेमेल है उसे ही आपको चुनना है और वही आपका आंसर होगा। तो क्वेश्चन नंबर वन देखते हैं। इसमें एक है स्पेन, जर्मनी, झारखंड और भारत। आप देखें कि स्पेन, जर्मनी और भारत ये देश हैं, लेकिन झारखंड एक राज्य है। तो यह जो झारखंड है ये यहां पर ऑड हो जा रहा है, यानी बेमेल हो जा रहा है। तो यही हमारा आंसर होगा, ये सी नंबर। क्वेश्चन नंबर टू, अभ्रक, पेट्रोलियम, कोयला और स्टील। हम जानते हैं कि अभ्रक, पेट्रोलियम और कोयला जमीन के नीचे से निकाले जाते हैं, किंतु स्टील जमीन के नीचे से निकाले नहीं जाते हैं, बल्कि ये मनुष्यों द्वारा बनाए जाते हैं। तो यहां पर हमारा जो ऑड है या कहें बेमेल है वो है स्टील। प्रश्न संख्या तीन, इंडिया गेट, ताजमहल, लाल किला और मुंबई। तो हम जानते हैं कि इंडिया गेट, ताजमहल और लाल किला ये मॉन्यूमेंट्स हैं, लेकिन मुंबई एक शहर है। तो इस प्रश्न में मुंबई बेमेल है, तो यही हमारा आंसर होगा। प्रश्न संख्या चार, रांची, जमशेदपुर, धनबाद और पटना। तो ये बड़ा आसान क्वेश्चन है। रांची, जमशेदपुर, धनबाद ये झारखंड के जिले हैं, जबकि पटना झारखंड में नहीं है। तो यही पटना हमारा बेमेल है यहाँ।
Question number five, France, Germany, United Kingdom, Europe. यहां फ्रांस, जर्मनी, यूनाइटेड किंगडम ये देश हैं, जबकि यूरोप देश नहीं बल्कि महादेश है। तो हमारा आंसर हो गया D number Europe. Question number six, शिक्षक, विद्यार्थी, व्याख्याता, प्रोफेसर। तो हम लोग जान रहे हैं कि शिक्षक, व्याख्याता, प्रोफेसर, इन सभी का काम है पढ़ाना, लेकिन विद्यार्थी का काम है पढ़ना। तो ये यहां पर ये जो विद्यार्थी या स्टूडेंट, ये हमारा ऑड है। Question number seven, Yuvraj Singh, Rahul Dravid, Sachin Tendulkar और प्रकाश पादुकोण। युवराज सिंह, राहुल द्रविड़ और सचिन तेंदुलकर ये क्रिकेट प्लेयर हैं, जबकि प्रकाश पादुकोण बैडमिंटन प्लेयर हैं। तो हमारा आंसर होगा ये D number Prakash Padukone. Question number eight, पत्ता गोभी, टमाटर, बैगन और आलू। तो पत्ता गोभी, टमाटर और बैगन ये जमीन के ऊपर होते हैं, जबकि ये आलू जमीन के नीचे। तो हमारा आंसर है डी नंबर आलू। क्वेश्चन नंबर नाइन है महाभारत, कुरान, व्यास और बाइबल। महाभारत, कुरान और बाइबल ये तीनों धर्म ग्रंथ है, जबकि व्यास एक लेखक का नाम है। तो ये हमारा व्यास आंसर है, C number. Question number ten, Prashant Mahasagar, Ganga, Hind Mahasagar, Atlantic Mahasagar. तो यहाँ प्रशांत महासागर, हिंद महासागर और अटलांटिक महासागर ये महासागर है, जबकि गंगा एक नदी है। तो हमारा आंसर है B Ganga. Question number eleven, यहां एक श्रृंखला दी गई है संख्याओं की, तो यहां जो क्वेश्चन मार्क है यहां बताना है कि क्या होगा। और ये आ, संख्याएं हैं आठ, सत्ताईस, चौसठ, एक सौ पच्चीस, एट, ट्वेंटी सेवन, सिक्सटी फोर और वन ट्वेंटी फाइव। तो ये आठ है जो है वो क्या है, दो का घन है, टू क्यूब। सत्ताईस क्या है, तीन का घन है। ये चौसठ क्या है, चार का घन, फोर क्यूब। और ये है पांच का घन या फाइव क्यूब। तो हम लोग देख रहे हैं दो, तीन, चार, पांच, तो अगला क्या होगा, छह का क्यूब होगा, छह का क्यूब। और ये कितना होता है, छह गुना छह गुना छह, ये दो सौ सोलह। तो यह हमारा बी नंबर, ये हमारा आंसर हुआ।
क्वेश्चन नंबर बारह से सोलह में यहाँ एक ये अल्फाबेट्स का कुछ श्रृंखला दिया गया है और इसमें अगला क्या होगा क्वेश्चन मार्क में ये हमें बताना है। तो आइए देखते हैं। प्रश्न संख्या बारह, प्रश्न संख्या बारह में A B E F I J, उसके बाद क्वेश्चन मार्क है। तो और यहां पर चार ऑप्शन हमें दिए गए हैं, तो हमें देखना है कि कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो यहां देखिए ए बी, उसके बाद ई एफ आ जा रहा है, तो इसके बीच में क्या छोड़ दिया गया है, सी, ए बी, यहां सी छोड़ दिया गया, ई एफ, फिर इसके बाद आ रहा है एफ के बाद हम जी छोड़ दिया गया है और ए बी नहीं दो छोड़ दिया गया है, sorry C D, A B के बाद दो छोड़ दिया गया, सी डी, उसके बाद ई एफ आ गया और फिर यहाँ एफ के बाद जी एच दो छोड़ दिया गया है, आई जे आ गया। तो इसके बाद स्पष्ट है कि दो अक्षरों को छोड़कर होगा। तो जे के बाद क्या होता है, के एल। अब के एल के छोड़ के बाद हम आते हैं तो इसके बाद आता है एम एन, तो ये हमारा ए नंबर सही है। Question number thirteen, C E G I, इसके बाद क्वेश्चन मार्क। तो हम देखते हैं कि ये श्रृंखला किस तरह से चल रही है। सी के बाद डी ये छोड़ दिया गया है, ई आ गया, ई के बाद ये जी है, तो कौन सा अक्षर छोड़ा गया, एफ, और जी के बाद आई आ रहा है, तो ये कौन सा अक्षर छोड़ा जा रहा है, जी के बाद एच। तो स्पष्ट रूप से हम देख रहे हैं कि एक एक अक्षर छोड़ के लिखा गया है, ये श्रृंखला बनाई गई है। तो आई के बाद क्या छोड़ देंगे हम, जे, तो यहां पर क्या हो जाएगा के, ये हमारा आंसर होगा सी नंबर। फोर्टीन नंबर आप देखिए, यहां है L K J O N M R Q P. तो अब हम इधर से देख रहे हैं, चलिए यहां देखिए जे के एल, फिर यहां शुरू हो रहा है, एल के बाद आ रहा है एम एन ओ, है ना, उसके बाद फिर ओ के बाद फिर यहां पी आ जा रहा है, पी क्यू आर। तो इस तरह से आर के बाद यहां क्या होगा, एस टी यू। तो ये कौन सा है, ये हमारा सी नंबर।
क्वेश्चन नंबर 15 देखते हैं। Q S T V W X Z A B C, इसके बाद क्वेश्चन मार्क है। तो देखते हैं किस तरह से यहां पर यह सीरीज बनाया गया है। क्यू के बाद आर, क्यू आर के बाद एस टी, टी के बाद यू छोड़ दिया गया है, उसके बाद वी डब्ल्यू एक्स, एक्स के बाद वाई छोड़ दिया गया है और जेड आ गया है। तो जेड ए बी सी एक एक छोड़कर बढ़ रहा है। और साथ साथ ये भी देख रहे हैं कि पहला, पहला जो सीरीज में पहला जो एंट्री है वो है एक अक्षर है, सिर्फ एक लेटर है, दूसरा में दो है, तीसरे में तीन है, चौथा में चार है, तो पांचवें में पांच होगा। तो सी के बाद हम एक अक्षर छोड़ देते हैं डी, तो अब हमें पांच, अ, लेटर लिखना है, E F, अ, जी एच आई, पांच हो गया, एक दो तीन चार पांच। तो ये हमारा बी नंबर, अ, सही है। अब इसके बाद देख रहे हैं ये, अ, सिक्सटीन नंबर, तो इसका सीरीज देख रहे हैं तो यह देख रहे हैं कि ये उल्टा चल रहा है, है ना, मतलब ये बाएं से दाहिने की ओर नहीं, बल्कि यहां पर ये दाहिने से दाहिने से बाएं की ओर चल रहा है, इस तरह से बाएं, बाएं से दाहिने की ओर। तो ओ के बाद क्यू है, तो बीच में क्या छूटा दिख रहा है हमें, ओ पी क्यू। इसके बाद क्वेश्चन मार्क है, इसे अब हम छोड़ दे रहे हैं। अब इधर वाला देख रहे हैं, यू के बाद वी छोड़ के, अ, डब्ल्यू आ गया और डब्ल्यू के बाद एक्स छोड़ के वाई आ गया। तो स्पष्ट रूप से हम देख रहे हैं कि, अ, दाहिने से बाईं ओर जब हम बढ़ रहे हैं तो एक एक अक्षर या कहें एक एक लेटर छोड़ कर लिखा गया है। तो अब इसको चेक करते हैं, क्यू के बाद क्या होगा, ओ पी क्यू आर यहां छोड़ देंगे तो क्या आ जाएगा इसके बाद एस, और एस के बाद आ, ये हमारा क्वेश्चन मार्क में एस होना चाहिए। फिर आगे भी चेक कर लेते हैं, एस के बाद जब हम टी छोड़ते हैं तो यू आ जाता है, अर्थात हमारा आंसर क्या होगा, एस, और ये सी नंबर में है। इस तरह से हमने क्वेश्चन नंबर वन से लेकर सिक्सटीन तक के प्रश्नों को हल किया है। पार्ट टू वीडियो में इससे आगे के प्रश्नों को हल करूंगा। जिन लोगों ने अभी तक, अ, इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप सब्सक्राइब कर लें ताकि इस तरह के और जितने वीडियो, अ, बने उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। धन्यवाद।